अंचल हमारे साथ सीधे अयोध्या से जुड़ चुके हैं। अंचल, सदियों का इंतजार आज साकार होने जा रहा है और इसके पीछे काफी तपस्या रही है, काफी संघर्ष रहा है और पूरी अयोध्या इस समय राम में नजर आ रही है। आपके पीछे में हम अपने दर्शकों को दिखाना चाहेंगे क्या कुछ इस दौरान देखने को मिल रहा है, क्योंकि इस दौरान सभी राम जी की भक्ति में लीन नजर आ रहे हैं। किस हिस्से में अभी आप खड़े हैं अंचल और किस जगह पर खड़े हैं, उस जगह की हमें खासियत के बारे में भी बताइएगा।
जी देखिए, बिल्कुल अभी हम सरयू नदी के तट पर खड़े हुए हैं जो नया जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूंगा कि अभी हम यहाँ पर सरयू घाट में खड़े हुए हैं। सरयू घाट कहलाता है ये नया घाट और यहाँ पर आरती स्थल है ये। यहाँ पर प्रतिदिन सरयू जी की आरती होती है। और मैं बताऊं, सरयू माता नदी वो नदी है जो अयोध्या नदी अयोध्या से निकलती है और यहीं इसी नदी में भगवान श्री राम ने अपने मानव शरीर को का त्याग किया था। और मैं आपको बताता चलूं कि आज का दिन, आज की तो हर घड़ी जो है वो निश्चित रूप से ऐतिहासिक होने जा रही है।
हम्म।
और जैसे जैसे वो समय नज़दीक आ रहा है कि राम मंदिर का जो शिलान्यास होना है, जैसे जैसे समय नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे लोगों की लालसा जो है, लोगों की ललक जो है वो साफ चेहरे पे दिखाई दे रही है। अयोध्या में आप किसी भी व्यक्ति को निहारेंगे तो उसमें ऐसा लगेगा जैसे वो मनी मन गुनगुना रहा है, राम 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 राम। और ऐसा ही कमोबेश पूरे देश में ऐसी स्थिति है कि आज का जो दिन है, आज की जो घड़ी है वो इतनी शुभ मानी जा रही है कि जब इतने संघर्ष के बाद, इतने बलिदान के बाद और इतने दिनों की प्रतीक्षा के बाद अब भगवान राम का मंदिर बनने जाना है और उसका शिलान्यास आज भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। अभी हमारे साथ में हनुमानगढ़ी के पुजारी हैं, उनसे बात करेंगे कैसे देखते हैं इस पूरे संघर्ष को और आज की इस घड़ी का अनुभव कैसे देख रहे हैं आप।
जी बिल्कुल, बहुत ही प्रसन्नता की बात है। और इतनी अयोध्या वासियों में क्या संपूर्ण विश्व में इतना लोगों में प्रसन्नता है कि इसको वाणी के माध्यम से नहीं बताया जा सकता है। और भगवान राम का कार्य है और आज के इस कार्यक्रम से इस अवसर को देख करके लगता है जैसे पुनः राम राज्य की स्थापना हो गई। और राम राज्य की जो चौपाई है, सब नर करहि परस्पर प्रीति, जो गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने लिखा था, आज वही दिख रहा है।
गंगा जमुनी सभ्य सभ्यता जो है यहाँ पर दिखाई देती है, हिंदू हो मुसलमान हो, बहुत सारे लोग कल हमने देखे पूरे अयोध्या में दिए जलाए गए थे।
जी बिल्कुल, सब नर करहि परस्पर प्रीति, चलहि स्वधर्म करहि श्रुत नीति। सब लोग अपने अपने धर्मों के माध्यम से भगवान राम की पूजा कर रहे हैं, भगवान राम के बारे में लोग प्रसन्नता कर रहे हैं, दीपक जला रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, भजन कर रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं। जो जिसमें समर्थ है वो उस तरह से भगवान राम की प्रसन्नता में, मंदिर की प्रसन्नता में कार्य कर रहा है।
मैं चाहूंगा अपने कैमरामैन से कि ये दिखाएं, ये जो फोटो लगे हुए हैं यहाँ पर अशोक सिंघल जी, नरेंद्र मोदी और लाल कृष्ण आडवाणी, बहुत सारे लोगों का ये ये जो आज दिन आया है वो कहीं ना कहीं इनका इसमें बहुत बड़ा संघर्ष रहा है और उसके बाद ही ये दिन आया है। और आप देख सकते हैं कि ये जो सरयू घाट है, जो आरती स्थल है, आज यहाँ पर बाकायदा इनकी भी फोटो यहाँ पर लगाई गई है। आप देख सकते हैं यहाँ की साज सज्जा किस तरीके से सरयू नदी को के तट को सजाया गया है, जहां पर आरती होती है। और आज का दिन निश्चित रूप से हर देशवासी के लिए राम राज्य की स्थापना होने जा रही है। एक बार पुनः, जैसा कि अभी पंडित जी बता रहे थे कि ऐसा लग रहा है जैसे एक बार फिर से राम राज्य की स्थापना होने जा रही है। और राम हमारे आदर्श हैं, राम हमारे आदर्श हैं और हम आज मंदिर निर्माण के साथ ही राम के आदर्शों को भी अगर अपने जीवन में उतार लें तो निश्चित रूप से हमारा जीवन धन्य हो जाएगा। और भी कुछ लोग हैं हमारे साथ, कैसे एक्सप्रेस करेंगे आप अपनी अभिव्यक्ति को?
आपने सच कहा कि राम सबके आदर्श हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने रामचरितमानस में लिखा कि राम ब्रह्म परमारथ रूपा, अविगत अलख अनादि रूपा। राम जी साक्षात ब्रह्म थे, अवतारी पुरुष थे, लेकिन यहाँ पर एक नर लीला करके जन जन को संदेश दिए, मानव धर्म का प्रचार किए, सनातन धर्म का प्रचार किए। साक्षात सनातन थे ही आते, व्यापक थे भगवान, ब्रह्म थे और अनाथ रूप उनको बताया गया है। आज इससे जो जिस समय की प्रतीक्षा हम लोगों की थी, जैसे जैसे घड़ी निकट आ रही है, हृदय में बड़ा उल्लास हो रहा है, रोम रोम पुलकित हो रहा है और निश्चित है इससे परमार्थ पथ का बहुत बड़ा मार्ग प्रशस्त होगा और जन जन तक ये संदेश सबके अंदर उल्लास है। इस घड़ी।
सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो कार्यक्रम होने वाला है उसमें किन किन लोगों को जगह दी गई है, बहुत कम लोगों को जगह दी गई है कोरोना महामारी के चलते। तो महंत जी, किन, कैसे क्या तैयारियां हैं, किन लोगों को आमंत्रित किया गया है और कितने लोगों को किया गया है?
लगभग संपूर्ण भारतवर्ष से जो भी प्रमुख संत हैं, हमारे धर्माचार्य हैं, उन सभी लोगों को आमंत्रित किया है। लगभग 170 लोग हैं जिसमें से आमंत्रित किया गया है और जो भी हमारे राम जन्मभूमि के आंदोलन से जुड़े हुए लोग हैं उनको भी आमंत्रित किया गया है।
राम जन्मभूमि से जुड़े हुए लोगों को भी आमंत्रित किया गया है। कुछ
विकास जी, बीएसएनएल न्यूज़।
पारिजात का वृक्ष मोदी जी लगाने वाले हैं, उसकी क्या खासियत है? क्या
पारिजात के बारे में कहा जाता है कि मनवांछित फल प्राप्त होता है पारिजात वृक्ष से। तो राम जी तो स्वयं हमारे पारिजात वृक्ष हैं और यहाँ वृक्ष लगा रहे हैं तो और सुंदर बात है।
माता सीता इससे अपना श्रृंगार किया करती थी और इसके जो पुष्प होते हैं वो बहुत ही ज्यादा सुगंधित होते हैं, ऐसा भी माना जाता है। अयोध्या के वो वो रंग आपको दिखा रहे हैं कि कैसे अयोध्या में कैसे जश्न मना रहे हैं आप लोग।
हम सब लोग बहुत प्रसन्न हैं। आज रात में भव्य दीपावली मनाएंगे, दीपोत्सव के साथ इस उत्सव को मनाएंगे।
जी बिल्कुल अंचल, हम देख सकते हैं कि कितनी मान्यताएं जुड़ी हुई हैं और जो हजारों सालों का हम ये कहेंगे जो सदियों का जो संघर्ष रहा है, आज वो इंतजार खत्म होने वाला है, आज वो संघर्ष खत्म होगा।
और।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही देर में यानी कि साढ़े ग्यारह बजे जानकारी मिल रही है कि अयोध्या पहुंचेंगे और उसके बाद देखिए मुहूर्त के हिसाब से मंदिर की आधारशिला रखेंगे। तो पूरी अयोध्या नगरी राम में नजर आ रही है, राम नाम की गूंज सुनाई दे रही है। अंचल, आप बने रहे हमारे साथ, लगातार हम आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे।